Paracetamol के बारे में हम सारी जानकारी आज देखेंगे, वो भी सरल भाषा में। जी हाँ दोस्तों, नमस्कार। क्या होती है paracetamol, कैसे यूज़ करते हैं paracetamol? अगर आप ये सारी सवालों के जवाब ढूंढ रहे हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पर आए हुए हैं। आज हम इन सभी बातों के बारे में बात करेंगे। ये होती है एसिटामिनोफेन और इसका यूज़ किया जाता है फीवर को ट्रीट करने में। चलिए अब देखते हैं इसके रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन क्या है, मतलब ये कैसे ली जाती है। सबसे पहला रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है ओरल, मतलब ये मुंह के माध्यम से ली जा सकती है। दूसरा है रेक्टल और तीसरा है आपकी वीन में इंजेक्शन के माध्यम से भी ये जो दवा है ये आपको दी जा सकती है। दोस्तों, अब हम बात करने जा रहे हैं कि इस ड्रग की क्लास क्या है। जैसे हम इंसानों में हमने डिवाइड करके रखा हुआ है, ये एसटी है, ये ओबीसी है और ये जनरल कैटेगरी है, वैसे ही दवाइयों में भी ड्रग की क्लास डिसाइडेड है। तो ये आती है एनाल्जेसिक एंटीपायरेटिक क्लास में, एनाल्जेसिक और एंटीपायरेटिक्स में इसको रखा गया है। अब हम देख लेते हैं कि ऑनसेट ऑफ एक्शन क्या है। जी हाँ, जब आप इस दवा को लेते हैं, जो मैंने आपको रूट बताए हैं उनके माध्यम से, तो कितनी जल्दी ये दवा आपको रिलीफ देती है आपके दर्द से। सबसे पहला है ओरल। ओरल रूट से अगर आप लेते हैं तो 38 मिनट्स में रिजल्ट आता है। आप अगर इंट्रावीनियस एडमिनिस्ट्रेशन करते हैं तो 8 मिनट में आपको इसका असर देखने को मिल जाता है। अब बात है क्या ये ड्रग सेफ है प्रेगनेंसी में, और क्या महिलाएं जो ब्रेस्ट फीडिंग कराती हैं वो इस ड्रग को, इस मेडिसिन को ले सकते हैं? तो जवाब है हाँ। जी हाँ, ये जो paracetamol है ये गर्भवती महिलाएं ले सकती हैं और वो महिलाएं जो ब्रेस्ट फीडिंग कराती हैं वो भी ले सकती हैं। चलिए अब बात करते हैं सेफ डोजेस की। 4000 mg के ऊपर अगर कोई वयस्क जो है हेल्दी एडल्ट 4000 mg पर डे के ऊपर डेली बेसिस पे ये मेडिसिन लेता है तो उसको इसके एडवर्स इफेक्ट या टॉक्सिक इफेक्ट देखने को मिलेंगे। ऐसे केसेस में टॉक्सिटी होती है। जो इसके मेजर side effect हैं वो है लीवर टॉक्सिटी और जितने भी आपके स्किन पे रैशेस आते हैं वो। देखिए, ये सारी जानकारी सिर्फ एजुकेशन के लिए दी जा रही है। ये दवा का उपयोग आप डॉक्टर के परामर्श के बाद ही लें। आप सभी का धन्यवाद। Thanks for watching. Please share this video with your friends and family. सभी मास्क पहने और प्लीज़ इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। Stay fit, stay healthy, take care everyone. Bye bye.